हलो गाईज मैं बिग बॉस 16 से जोड़ी होई लेटेस खबर लेकर आपकी सामने पेश रहे हूँ बिग बॉस की गर में दिखाया जा रहा है कि जो MCS10 है वो प्रियांका चौदरी के बहुत ज़्यादा तारीफ करते हुए नजर आ रही है और उनको कहीं न कहीं प्रियांका चौदरी बहुत ज़्यादा अच्छी लगने लगी है जिसका खुलासा उन्होंने सुंबल के सामने कर दिया है लेकिन जो निमरत एंड सुंबल है वो काफी ज़्यादा जैलस हो जाती है और कहीं न कहीं शिव ठाकरे भी उनकी जे बास सुनकर जैलस हो जाती है बाजे होती है कि वो सुंबल के सामने कह देती है कि प्रियांका बहुत अच्छी है मुझे बहुत पसंद है प्रियांका जिसको सुनकर सुंबल मजाक बनाने लग जाती है और कहती है कि देखो MC का तो दिल आ गया है प्रियांका पर जे उसको बहुत अच्छी कह रहा है जिसे सुनकर जो mc stand I love बहुत ज़दा हसने लग जाते हैं लेकिन जब सभी लोग jealous कर रहे होते हैं निमरत jealous करकर पुछ रहे होते हैं कि ऐसा तो क्यों कह रहा है तबी जो mc stand I love हो कहते हैं कि जब प्रियांका ना त्यार होकर आती है बहुत अची लगी तभी मैंने सुंबल को कहा कि यह प्रैंका बहुत जादा अच्छी लगती है जिसा나ी देख जो निमरत है वो तो बहुत जज़गा जैलस कर जाती है उनकी तो बॉलती ही बढद जाती है लेकिन शेव ठाकरें कहीं न कहीं जैलस कर रहे हैं और कहते हैं कि मुझे पता है तुम्हें प्रैंका क्यों अच्छी लगती है तुम्हें प्रैंका इसलिए अच्छी लगती है क्योंकि उसका वेट कम है तुम्हारे वेट के अकॉर्डिंग उसका वेट बहुत सही है तब भी MC स्टैन तो होसने लग जाते हैं और जो निमरत है बो कहते हैं क्या MC तुम्हें हमारी खुब सूर्टी नहीं दिखती हैं हम इतना ज़्यादा त्यार होते हैं तो हमें ही तो कभी ऐसा नहीं कहते हैं तुम्हें बस प्रियांका ही क्यों दिखती हैं तो जो निमरत हैं सुंबर टकूर खाना है वो तो गुस्सा हो जाते हैं MC के साथ लेकिन जो MC स्टैन वो बहुत ज़्यादा खुश होते भी नचरा रही है आपको क्या लगता है कि जो MC स्टैन आप प्रियांका चौधरी के बारे में ऐसी बात ही कर रही है इसके पीशे आखर क्या माज़रा है आपको MC स्टैन की जे फीलिंग कैसी लगी तो प्लीज हमसे शिर जुरूर की फिये और उनसे जोड़ी हर अपडेट के लिए चैनको सिस्क्राइब और वीडियो को लाइक निकिया तो प्लीज जल्दी से जल्दी कर दिजिए